नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। तो दोस्तों, व्यापम के विषय में आपको एक शॉकिंग न्यूज़ सुनने को मिलेगी जो कि MP PATWARI से रिलेटेड है। MP PATWARI का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका रिज़ल्ट अभी घोषित नहीं किया गया है और उसकी रेस्पॉन्स शीट वायरल कर दी गई। ये शॉकिंग न्यूज़ है और ये पहले से ही मैंने कंफर्म कर ली है, जो कि एक सच सही न्यूज़ है। होता पहले क्या था कि व्यापम पहले रिज़ल्ट घोषित करता था और उसके बाद आपको रेस्पॉन्स शीट देखने को मिलती थी। व्यापम ने जितने भी एग्ज़ाम करवाए हैं उसके बाद से ये चलाई जा रही है। लेकिन जो गेट वगैरह के नेशनल लेवल के एग्ज़ाम होते हैं उनमें होता क्या है कि आपको पहले एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाता है, उसके बाद रेस्पॉन्स शीट आती है, देन आप उस पर रेस्पॉन्स के आधार पर आपत्ति दर्ज कराते हैं, फिर उसके बाद आपका फाइनल रिज़ल्ट आता है। लेकिन व्यापम की जो प्रक्रिया है वो पूरी उलट-पुलट है। पहले ये एग्ज़ाम करा लेते हैं, फिर आपके मॉडल आंसर देते हैं, फिर रिज़ल्ट और देन आपसे इसकी रेस्पॉन्स शीट दिखाई जाती है, जो कि गलत प्रक्रिया है। होना यह चाहिए एग्ज़ाम के तुरंत बाद आपको रेस्पॉन्स शीट देखने को मिलनी चाहिए, फिर आप उस पर आपत्ति करें, लेकिन ये हो नहीं रहा। तो निश्चित तौर पर ये रेस्पॉन्स शीट वायरल कर देना एक बहुत बड़ी गड़बड़ी है जो कि व्यापम के द्वारा की गई है। व्यापम के जो ऑपरेटर हैं mponline से संबंधित हैं, तो उनके द्वारा ये गड़बड़ी की गई है निश्चित तौर पर। तो रिज़ल्ट आने की आशा है कि 15 तारीख से पहले रिज़ल्ट घोषित कर दिया जाएगा, क्योंकि ट्रेनिंग का जो शेड्यूल है वो 1 अप्रैल से स्टार्ट कर दिया गया है। इसी बीच रिज़ल्ट नहीं देना और 1 अप्रैल से ट्रेनिंग होना और जल्दबाजी में ये रिज़ल्ट की लिंक प्रोवाइड करा दी गई है रेस्पॉन्स शीट रिज़ल्ट की। तो इससे क्या हो रहा है कि कैंडिडेट्स में एक आशंका फैल रही है कि रिज़ल्ट में धांधली हो रही है और इसका उन पर प्रभाव पड़ेगा। तो निश्चित तौर पर ही ये देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, ये पूरी शॉकिंग न्यूज़ थी। आप चाहें तो लिंक के माध्यम से अपनी रेस्पॉन्स शीट और उसके मार्क्स एवेल्यूएट कर सकते हैं, जो कि मार्क्स आपने एग्ज़ाम में देखे थे और अब आपके काउंट करने पर कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो आप सभी को ऑल द बेस्ट रिजल्ट के लिए। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।